पहर के वैशनो देवी के नाम से जगत विख्यात नीमच माता के दर्बार में जाने वाले भक्तों को कभी भी बड़े हाथसे से गुजरना पड़ सकता है। इसी को लेकर सोंबार को नवरातरी से पूर्व वहां की व्यवस्था देखने गई युवाओं का गुस्सा फूट पड़ा। युवाओं ने पहाडी से उतर कर ये बात बताई जो शेत्र में आक्रोश फूट पड़ा। देवाली के व्यापारियों ने मंगलवार को तीन घंटे अपने प्रतिष्ठान बंध कर प्रशाशन को ग्यापन के माध्यम से चेताने करने ने लिया। शेत्र वासियों ने बताई कि आगामी 15 अक्टूबर को नवरात्री स्थापना को लेकर व्यावस्था देखने पहुँचे तो आँखे खुली की खुली रह गई। मार्ग तूट चुका है। उनका कहना है कि नवरात्री के समय तक अगर यह मार्ग सही नहीं करवा गया तो बड़ी जन्हानी होने का भी अंदेशा है। देवाली नीमच माता जनता व्यापार मंडल के सदस्यों ने इसके विरोध में मंगलवार सुबह 11 से दो बचे तक प्रतिष्ठान बंद कर ग्यापन देकर प्रशाशन को अवगत करवाने का नेर ने लिया। आप विडियो में देख सकते हैं किस तरह से पूरा मार्क तूटा हुआ है और मंदिर तक पहुँचने में काफी समस्याओं का सामना भक्तों को करना पड़ता है। मैं प्रदीब कुमावत निवाशी देवाली ये सब मेरे साथी हैं जो हर वर्ष दस दिनों का जो उद्यपूर की वैशनो देवी जो निमज माता के नाम से जानी जाती है वहां हम आज शाम को माताजी दर्शन के लिए गए थे हम 30-40 लोग गए थे व्यवस्थाओं के निम प्रकार ये सारी रेलिंगे टूटी हुई तुम्बलिया टूटी हुई बंसलिया वगेरा यहां पर कांटे तक नहीं साफ किये गए लाइट यहां पर विवस्था बड़ी मुश्किल से साथ बजे फोन करके लाइट चलाई गई है जो लाइट पांच शे बजे जल जानी च प्रकार ये रोपे का काम चला और पूरे रस्ते में गदो पर माल ले जाए गया यह सारी बंसलिया तोड़ी गई इनका कौन जिम्मेदार होगा और अगर किसी सज्जन किसी बगत गण के साथ अगर कोई हाथसा हो गया तो उसका जिम्मेदार प्रशाशन होगा यह कौन पूरे रस्ते में कहीं भी बिल्कुल सफाई नहीं है जो कि हमारा उद्यपूर की वैश्नोदवी जहां कि लाखों की ताधात में शद्दालूगन आते हैं वहां पर आज बहुत ही बुरी इस्तिती है हमें यह आपके चैनल के माध्यम से हम यह कहना चाहते हैं कि किसी भी प बंसलिया तोड़ दी गई है इसका कौन जिम्मेदार है और उसके अलावा देविस्तान विबाग यहां पे सिर्फ आता है और यहां पे वह बगवान की जो ब्यंट प्यात्र है उससे पैसा लेके जाता है उस वह करता क्या है हम यह सब महलेवासी जवाब चाहते हैं जो नीमजमाता मंदीर की जो मैं सीडी है उसके नीचे का वीडियो भी आपको बता रहे हैं वीडियो के हम पांचे क्लिप आपको दे रहे हैं उसके माध्यम से आपको पता तो लेगा कि वास्तम में नीमजमाता की इस्तितिक कितनी गंबीर है अभी जहां पे 400-500 लोग एक वक्त खड़े रहेंगे लाइन में वहां के नीचे के सरीय निकल गए हैं सरीय भी तूट चुके और कोई सुद लेने वाला नहीं है पांच-पांच बार ग्यापन देके हम प्रशाशन को और देविस्तान विबाग को पहले भी बता चुके पर आज दिन तक कुछ भी इसके पूरी जनता द्वारा होगा कल इसके विरोध में क्योंकि काम बताने के बाद भी नहीं हो पा रहा है तो इसके विरोध में पूरा देवाली बंदे मार्कर यह व्यापार मंडल भी पूरी दरह बंद कर दा करा गया है कल आपको इसका पता चल जाएगा जय हिन जय भरत